Hello friends, welcome to GS analysis centre. तो डेली करंट अफेयर के सत्र में आज हम डिस्कस करेंगे 9 मई का करंट अफेयर। करंट अफेयर के साथ साथ जितने भी इंपॉर्टेंट एक्स्ट्रा फैक्ट होंगे सारे को डिस्कस करेंगे। साथ ही इसका PDF इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, करंट अफेयर के अलावा टॉप 15 जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को भी डिस्कस करेंगे, जो कि आगामी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, खाद्य और कृषि संगठन का Wangari Maathai forest champions award 2022 किसने जीता है? तो देखिए, यूनाइटेड नेशन का ही निकाय है खाद्य और कृषि संगठन यानी फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। इसके द्वारा हर साल Wangari Maathai forest champions award दिया जाता है। 2022 की विजेता बनी है सेसिल नज्जेबेट। ऑप्शन ए सही उत्तर है। ये कहाँ की रहने वाली हैं? अफ्रीकी देश है कैमरून। ये कैमरून की रहने वाली हैं, कैमरून की पर्यावरण कार्यकर्ता हैं। तो वनों के संरक्षण और वनों पर निर्भर लोगों के जीवन को बेहतर बनाने में इनके उत्कृष्ट कार्य के लिए 2022 का इन्हें Wangari Maathai forest champions award से सम्मानित किया गया है। किसके द्वारा? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई थी 16 अक्टूबर 1945 को। मुख्यालय इटली की कैपिटल रोम में है। यहीं पर वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का भी मुख्यालय है। ठीक है, खाद्य और कृषि संगठन के महानिदेशक हैं कू डोंग यू. नेक्स्ट, भारतीय वायुसेना के मुख्यालय में नए महानिदेशक निरीक्षण और सुरक्षा के रूप में कौन नियुक्त हुए हैं? तो देखिए, भारतीय वायुसेना का चीफ होता है और भारतीय वायुसेना का मुख्यालय नई दिल्ली में है। मुख्यालय में एक निरीक्षण और सुरक्षा महानिदेशक भी होता है। तो इस पद के लिए नियुक्त हुए हैं Sanjeev Kapoor. Option B right answer है। ठीक है, भारतीय वायुसेना यानी इंडियन एयर फोर्स, इसकी स्थापना की गई थी 8 अक्टूबर 1932 को। मुख्यालय नई दिल्ली में है। वायुसेना के चीफ हैं विवेक राम चौधरी, जो कि हाल ही में ये 27वें चीफ बने हैं। वायुसेना के वाइस चीफ हैं संदीप सिंह। वायुसेना के डिप्टी चीफ हैं नर्मदेश्वर तिवारी। वायुसेना का आदर्श वाक्य है नभ एस्प्रेसम दीप्तम। भारतीय वायुसेना के प्रथम चीफ कौन थे? सुब्रतो मुखर्जी। नेक्स्ट, हाल ही में केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय फिल्म विरासत मिशन के तहत दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म पुनरुद्धार परियोजना के लिए कितने करोड़ रुपए आवंटित किए हैं? तो देखिए, राष्ट्रीय फिल्म विरासत मिशन के तहत दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म पुनरुद्धार परियोजना है, उसके लिए भारत सरकार ने तीन करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। तो ऑप्शन सी राइट आंसर है। ठीक है, क्या है राष्ट्रीय फिल्म विरासत मिशन? तो देखिए, इस मिशन को 2016 में शुरू किया गया था। ये मिशन जो है केंद्रीय सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अधीन काम करता है। इस मंत्रालय के मंत्री हैं अनुराग सिंह ठाकुर। और इस मिशन का उद्देश्य जो है सिनेमा की विरासत को संरक्षित, पुनर्स्थापित और डिजिटलीकरण करना है। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने इस मिशन के लिए तीन करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। नेक्स्ट, केंद्रीय एमएसएमई मंत्री नारायण तातू राणे ने 5 मई 2022 को किस स्थान पर enterprise India national coir conclave 2022 का उद्घाटन किया? देखिए कोयर क्या होता है, सबसे पहले इसके बारे में जान लीजिए। कोयर का मतलब होता है जो नारियल के जट्टे होते हैं उन्हें ही कोयर कहा जाता है। तो इसी के ऊपर एक enterprise India national coir conclave 2022 का आयोजन किया गया था तमिलनाडु के कोयम्बटूर में, और इस कॉन्क्लेव का उद्घाटन किए केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री नारायण तातू राणे। ठीक है, इसी के साथ साथ 6 मई को यहाँ पर रन फॉर कोयर का भी आयोजन किया गया था, कोयर के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए। कोयम्बटूर में इस कंक्लेव का आयोजन किया गया। कोयम्बटूर कहाँ पर है? ये तमिलनाडु में है। अब चलिए इस तरह से जो भी कंक्लेव और कॉन्फ्रेंस यानी बैठक और सम्मेलन का आयोजन किया गया है उनके बारे में जान लीजिए। हाल ही में दूसरा भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन डेनमार्क की कैपिटल कोबेन, कोपेनहेगन में किया गया। इनोवेटिव एग्रीकल्चर पर हाल ही में राष्ट्रीय कार्यशाला का आयोजन नई दिल्ली में किया गया। Pharma and medical devices sector पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन 2022 का आयोजन भी नई दिल्ली में ही किया गया। सेमीकंडक्टर पर सेमिकॉन इंडिया सम्मेलन 2022 आयोजित किया गया बेंगलुरु में। Global Ayush investment and innovation summit 2022 का आयोजन गुजरात के गांधीनगर में किया गया। हाल ही में पांचवां बिम्स्टेक शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन श्रीलंका की वाणिज्यिक कैपिटल कोलंबो में किया गया। ठीक है, तो 2022 के लिए बिम्स्टेक का अध्यक्ष कौन है? श्रीलंका है। नागरिक उड्डयन के क्षेत्र में एशिया का सबसे बड़ा कार्यक्रम विंग्स इंडिया 2022 कहां पर आयोजित किया गया? हैदराबाद में। चलिए अगला क्वेश्चन है, हर जगह अद्वितीय पासवर्ड दर्ज करने की आवश्यकता को समाप्त करने के लिए निम्न में से किस कंपनियों ने आपस में समझौता किया है? तो देखिए, अगर आप गूगल, माइक्रोसॉफ्ट के आ, कोई भी प्रोडक्ट या फिर एप्पल फ़ोन यूज करते हैं, बहुत सारे आपको पासवर्ड दर्ज करने होते हैं अलग-अलग सेक्टर में। ठीक है, लॉगिन करने के लिए पासवर्ड डालना होता है। तो इसी पासवर्ड के इस्तेमाल करने की आवश्यकता को समाप्त करने के लिए हाल ही में तीन कंपनियों ने, एप्पल, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट ने आपस में समझौता किया है। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इस तरह से बार-बार पासवर्ड डालने की जो झंझट है वो खत्म हो जाएगी। ठीक है, एप्पल, गूगल और माइक्रोसॉफ्ट ने अद्वितीय पासवर्ड दर्ज करने की आवश्यकता को समाप्त करने के लिए आपस में समझौता किया है। यहाँ पे गूगल की बात करें तो गूगल की स्थापना की गई थी 4 सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को। मुख्यालय अमेरिका के कैलिफोर्निया में है। गूगल के संस्थापक हैं लैरी पेज और सर्गी ब्रिन। गूगल और अल्फ़ाबेट के वर्तमान में सीईओ हैं सुंदर पिचाई। ठीक है, अल्फ़ाबेट जो कंपनी है ये गूगल की पेरेंट कंपनी है। माइक्रोसॉफ्ट की बात करें तो इसकी स्थापना 4 अप्रैल 1975 में की गई थी। इसका मुख्यालय अमेरिका के वाशिंगटन में है। इसके संस्थापक हैं बिल गेट्स और पॉल एलन। माइक्रोसॉफ्ट के वर्तमान में चेयरमैन और सीईओ हैं, ये एक भारतवंशी हैं, इनका नाम है सत्या नडेला। माइक्रोसॉफ्ट के वाइस चेयरमैन और प्रेसिडेंट हैं ब्रैड स्मिथ।
नेक्स्ट, किस राज्य ने धान की सीधी बुआई के लिए किसानों को प्रति एकड़ पंद्रह सौ रुपये प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की है? देखिए, आमतौर पर धान की जो खेती की जाती है, पहले धान की नर्सरी लगाई जाती है, उसके बाद उखाड़ कर यहाँ से अलग अलग खेतों में रोपाई की जाती है। आमतौर पे धान की खेती ऐसे की जाती है, लेकिन इसमें श्रम और पानी की खपत ज़्यादा होती है। तो श्रम और पानी की खपत को कम करने के लिए, इनकी बचत करने के लिए हाल ही में पंजाब की सरकार ने धान की सीधी बुआई के लिए किसानों को प्रति एकड़ पंद्रह सौ रुपये प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की है। ठीक है, तो पंजाब की सरकार जो है डायरेक्ट सीडिंग ऑफ राइस का बढ़ावा दे रही है, इससे श्रम और पानी की बचत होगी। पंजाब की बात करें तो देखिए, हाल ही में जगन्नाथ रथ यात्रा को पंजाब की सरकार ने राज्य उत्सव घोषित किया है। टिश्यू कल्चर आधारित बीज आलू नियम 2021 को मंजूरी देने वाला यह भारत का पहला राज्य बना है। मेरा काम मेरा मान योजना, मेरा घर मेरे नाम योजना, लाल लकीर मिशन, ये सारी योजनाएं हैं पंजाब की। आ, कुछ इंपॉर्टेंट ऐप्स और पोर्टल हैं, M Seva app, P R insight app और कोवा पंजाब ऐप लॉन्च किया गया है। पंजाब का मैप देखिए, पंजाब अपनी सीमा भारत के तीन राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश से शेयर करता है। राज्यों में राजस्थान, हरियाणा और हिमाचल प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश में जम्मू कश्मीर से। पंजाब का गठन हुआ था एक नवंबर 1966 को। जिलों की संख्या 23 है, पहले 22 जिले थे, अभी देखिए हाल ही में तेईसवां जिला बना है मलेरकोटला। पंजाब की कैपिटल चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेश भी है और दो राज्यों की ये राजधानी भी है, पंजाब पंजाब और हरियाणा। पंजाब के मुख्यमंत्री हैं भगवंत मान। अभी हाल ही में पहली बार पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी है, तो आम आदमी पार्टी के नेता हैं भगवंत मान। ये पंजाब के सत्रहवें सीएम बने हैं। ठीक है, पंजाब के राज्यपाल हैं बनवारी लाल पुरोहित। मुख्य न्यायाधीश हैं रविशंकर झा। पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट के ये मुख्य न्यायाधीश हैं। पंजाब में लोकसभा सीट की संख्या तेरह, राज्यसभा सीट सात, विधानसभा सीट की संख्या एक सौ सत्रह है। गिद्धा, किकली, डफ तथा भांगड़ा यहाँ के फोक डांस हैं। Bir Gurdayalpura wild life sanctuary, Jhajjar Bancholi wild life sanctuary, Kathlaur Kushian wild life sanctuary, Nangal wild life sanctuary, इसके अलावा टखनी रहमपुर नेशनल पार्क सारे पंजाब में हैं। रंजीत सागर डैम तथा शाहपुर कांडी डैम, ये दोनों डैम रावी नदी पर हैं। नेक्स्ट, रंजना प्रकाश देसाई की अध्यक्षता वाली जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग ने जम्मू और कश्मीर के लिए क्रमशः कितनी विधानसभा सीटें आवंटन की सिफारिश की है? तो देखिए, रंजना प्रकाश देसाई जो कि सुप्रीम कोर्ट की पूर्व जज हैं, इन्हीं की अध्यक्षता में एक जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग का गठन किया गया था जम्मू कश्मीर में विधानसभा सीटों का निर्धारण के लिए। तो हाल ही में इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की है सरकार के सामने। इस रिपोर्ट में कहा गया है कि जम्मू के लिए 43 और कश्मीर के लिए सैंतालीस सीटें होनी चाहिए, ठीक है, विधानसभा सीटें।
यानी कुल सीटों की संख्या होनी चाहिए नब्बे। जम्मू के लिए तैंतालीस और कश्मीर के लिए सैंतालीस। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेगा, इसे याद रखिएगा, ठीक है। और इस आयोग के सिफारिश के अनुसार जम्मू कश्मीर में पाँच संसदीय क्षेत्र भी होंगे, जिनमें से प्रत्येक में अठारह विधानसभा सीटों की समान संख्या होगी। तो पाँच लोकसभा क्षेत्र होंगे जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में। इसके लिए सिफारिश किया है जम्मू कश्मीर परिसीमन आयोग ने। और इस आयोग की अध्यक्ष कौन थी, याद रखिएगा, रंजना प्रकाश देसाई। जम्मू कश्मीर की बात करें तो यहाँ से टॉप करंट अफेयर बने हैं। आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 100 प्रतिशत घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला बना है सांबा जिला, जो कि जम्मू कश्मीर में है। वहीं पूरी तरह से कार्बन न्यूट्रल बनने वाला भारत का पहला ग्राम पंचायत बना है पल्ली पंचायत, जो कि सांबा जिले में है। ई लाइब्रेरी पहल ई किताब कोष लॉन्च किया गया है। 100 प्रतिशत कोविड टीकाकरण करने वाला भारत का पहला गांव वावेन गांव है, यह भी जम्मू कश्मीर में है। ये सारे फैक्ट्स जम्मू कश्मीर से रिलेटेड हैं। जन निगरानी ऐप और जन भागीदारी पोर्टल लॉन्च किया गया है। गल्फ बिजनेस समिट 2022 का आयोजन कश्मीर में किया गया। विलेज डिफेंस ग्रुप्स यानी वीडीजी ग्राम सुरक्षा समूह स्थापित किया गया यहाँ पर। श्रीनगर में वेमेन सेफ्टी स्क्वाड स्थापित किया गया है। दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे गुलमर्ग में खोला गया है। इग्लू बर्फ का एक छोटा सा घर बनाया जाता है, तो दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे गुलमर्ग में खोला गया है, ठीक है। खास करके जो बर्फीले क्षेत्र होते हैं वहाँ पर जो बर्फ का घर बनाया जाता है उसे इग्लू कहा जाता है। जम्मू कश्मीर का भारत में विलय हुआ था 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को। राज्य के रूप में गठन किया गया था 14 मई उन्नीस सौ चौवन को। फिर से केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इसका गठन किया गया 31 अक्टूबर 2019 को। देखिए, केंद्र शासित प्रदेश से इसे फिर से राज्य बनाया जाएगा और यहाँ पर विधानसभा भी होगा, ठीक है। तो कब इसका गठन किया जाएगा ये अभी मालूम नहीं है। राजधानी श्रीनगर है, जिलों की संख्या 20 है। मनोज सिन्हा यहाँ के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, चीफ जस्टिस हैं पंकज मिथल। नेक्स्ट, किस देश के विदेश मंत्री लुइगी डी माओ हाल ही में भारत के आधिकारिक यात्रा पर थे? तो लुइगी डी माओ ये इटली के विदेश मंत्री हैं, हाल ही में भारत के आधिकारिक यात्रा पर आए हुए थे। ऑप्शन सी राइट आंसर। इस यात्रा के दौरान इन्होंने भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर और भारत के वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल के साथ द्विपक्षीय वार्ता की और पहली बार ये भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए हुए थे। राइट आंसर है ऑप्शन सी इटली। इटली की बात करें तो राजधानी है रोम, ये एक यूरोपियन कंट्री है। राष्ट्रपति हैं सर्जियो मेटेरेला, जो कि हाल ही में लगातार दूसरी बार यहाँ के राष्ट्रपति बने हैं। प्रधानमंत्री हैं मारियो द्राघी, करेंसी है यूरो। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब किस शहर में स्थापित किया गया है? तो देखिए, देश का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब स्थापित किया गया है हैदराबाद में। ऑप्शन डी राइट आंसर है, ठीक है।
तो इस उत्कृष्टता केंद्र यानी हब की स्थापना तेलंगाना सरकार, डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज और लॉरस लैब्स की साझेदारी में हैदराबाद स्थित doctor Reddy's institute of life sciences में की गई है। तो ये डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज कहाँ पर है? ये हैदराबाद में है। भारत में जो रशियन वैक्सीन है, कोविड वैक्सीन, जिसका नाम है स्पुतनिक फाइव, स्पुतनिक फाइव का निर्माण भारत में डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरी ही कर रहा है। ठीक है, जो कोवैक्सीन है उसका निर्माण भारत बायोटेक कर रहा है। भारत बायोटेक भी हैदराबाद में है। और कोविशील्ड का निर्माण किया जा रहा है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया द्वारा। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ये पुणे में है। हैदराबाद किस नदी के किनारे है? तो हैदराबाद जो है मूसी नदी के किनारे है। हैदराबाद तेलंगाना की कैपिटल है। चलिए अगला क्वेश्चन, भारतीय तटरक्षक बल ने अपना दूसरा एयर स्क्वाड्रन 845 स्क्वाड्रन किस स्थान पर कमीशन किया है? तो देखिए भारतीय तटरक्षक बल का ये दूसरा एयर स्क्वाड्रन है, इसका नाम है 845 स्क्वाड्रन। इसे स्थापित किया गया है केरल के कोच्चि के नेदुम्बसेरी में। ऑप्शन ए सही उत्तर। भारतीय तटरक्षक बल यानी इंडियन कोस्ट गार्ड की बात करें तो इसकी स्थापना की गई थी 1 फरवरी 1977 को, मुख्यालय नई दिल्ली में है। और हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल के डायरेक्टर जनरल बनाए गए हैं वीरेंद्र सिंह पठानिया। आदर्श वाक्य है इसका वयम रक्षामः यानी वी प्रोटेक्ट। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब चलिए फटाफट टॉप 15 जीके के इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देख लेते हैं। आज सेट 27 है। पहला क्वेश्चन, राउरकेला किस, राउरकेला शहर जो है किस नदी के किनारे स्थित है? तो राउरकेला ये कहाँ पर है? उड़ीसा में है और ये शहर ब्राह्मणी नदी के किनारे है। क्वेश्चन नंबर दो है, इंडियन फिलोसफी के लेखक कौन थे? तो इंडियन फिलोसफी के लेखक थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जो कि, जो कि भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति थे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, राष्ट्रपति को उसके पद की शपथ कौन दिलाता है? तो राष्ट्रपति को उसके पद की शपथ दिलाता है भारत का मुख्य न्यायाधीश यानी सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश। भारत में अठारह सौ बिरासी में स्थानीय स्वशासन की स्थापना किसने की थी? तो भारत में सबसे पहले स्थानीय स्वशासन की स्थापना लॉर्ड रिपन ने की थी। क्वेश्चन नंबर फाइव है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। ओलंपिक खेलों के झंडे में नीला रंग किस महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है? देखिए ओलंपिक खेलों के झंडे में पांच रंग होते हैं, इसमें नीला रंग जो है यूरोप महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है। और कौन-कौन से रंग हैं उसे याद रखिएगा। पीला रंग जो येलो कलर है एशिया महाद्वीप को, एशिया महाद्वीप का प्रतिनिधित्व करता है। जो लाल कलर है अमेरिका को, काला अफ्रीका को और हरा कलर जो है ये ऑस्ट्रेलिया का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, भारतीय नौसेना में शामिल प्रथम परमाणु नाभिकीय पनडुब्बी का क्या नाम है? तो भारत की प्रथम परमाणु नाभिकीय पनडुब्बी का नाम है आईएनएस चक्र। धान की खेती के लिए कितने सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है? तो धान की खेती के लिए उपयुक्त खेती के लिए कम से कम 150 सेंटीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है। टिहरी बांध किस नदी पर स्थित है? तो टिहरी परियोजना जो है ये भागीरथी नदी पर है। किस राज्य में? उत्तराखंड में। नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो नेचुरल हिस्ट्री पुस्तक के लेखक थे प्लिनी। क्वेश्चन नंबर 11 है, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 243 का संबंध किससे है? तो इसका संबंध जो है पंचायती राज से है। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है पंचायती राज जो है किस संवैधानिक संशोधन के तहत लाया गया था? तिहत्तरवां संवैधानिक संशोधन जो किया गया था उसी के तहत पंचायती राज का उल्लेख किया गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 में। क्वेश्चन नंबर 12 है, मिश्रित अर्थव्यवस्था को अपनाने वाला विश्व का पहला देश कौन था? तो ये है फ्रांस। भारत की भी जो अर्थव्यवस्था है मिश्रित अर्थव्यवस्था है। ठीक है, जो पूंजीवादी अर्थव्यवस्था और समाजवादी अर्थव्यवस्था होती है इसे ही मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है। केंद्रीय सांख्यिकी संगठन की स्थापना कब की गई थी? 2 मई उन्नीस सौ इक्यावन को। भारतीय सकल घरेलू उत्पाद यानी इंडियन जीडीपी में सर्वाधिक योगदान वाला राज्य कौन है? तो ये है महाराष्ट्र। भारत की जीडीपी में सबसे अधिक योगदान महाराष्ट्र देता है। राष्ट्रीय विकास परिषद यानी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल का गठन कब किया गया था? इसका गठन किया गया था 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को। अब चलिए पिछले क्लास का फटाफट क्विक रिवीजन कर लीजिए। पहला क्वेश्चन है, किस राज्य ने व्हीकल मूवमेंट ट्रैकिंग सिस्टम नामक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? हरियाणा ने। 7 मई 2022 को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व एथलेटिक्स दिवस। रेलटेल और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने कहां पर एक मोबाइल कंटेनर अस्पताल का उद्घाटन किया है? विशाखापट्टनम में। निम्न में से किस जलवायु वैज्ञानिक को विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसे याद रखिएगा। तो वर्ल्ड फूड प्राइज 2022 की विजेता बनी है सिंथिया रोसेंज वेग। ये नासा में जलवायु अनुसंधान वैज्ञानिक हैं। किस भारतवंशी को न्यूयॉर्क स्थित फेडरल रिजर्व बैंक के निदेशक मंडल में चुना गया है? अरविंद कृष्णा को, जो कि वर्तमान में आईबीएम के चेयरमैन और सीईओ हैं। भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वेधशाला कहाँ स्थापित की जाएगी? ओडिशा की कैपिटल भुवनेश्वर में। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत की कुल प्रजनन दर 2015-16 में प्रति महिला 2.2 बच्चों से घटकर कितनी हो गई है? दो। बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप कहाँ पर शुरू हुआ है? भोपाल में।
अमेरिकी फार्मास्यूटिकल्स कंपनी फाइजर ने किस संस्थान में एशिया के पहले वैश्विक दवा विकास केंद्र स्थापित करने की घोषणा की है? आईआईटी मद्रास में। अब पिछले क्विज का सही उत्तर जानिए। पहला क्वेश्चन था, भारतीय मूल की कौन सी कंपनी फीफा विश्व कप 2022 के लिए आधिकारिक स्पॉन्सर बनी है? सही उत्तर था ऑप्शन नंबर बी, बाईजू। दूसरा क्वेश्चन था, हाल ही में आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने किस स्थान पर रिजर्व बैंक इनोवेशन हब का उद्घाटन किया है? इसका सही उत्तर था ऑप्शन नंबर डी, बेंगलुरु में। अब चलिए आज का पहला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन वलित पर्वत का उदाहरण है? फोल्ड माउंटेन का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर दो है, अठारहवीं सदी में हैदर अली और टीपू सुल्तान ने किस स्थान पर लाल बाग की स्थापना की थी? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट करके बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।